हेलो एवरीवन, वेलकम, स्वागत है आप सभी का। आज इस नए वीडियो में हम लोग नर्सिंग से रिलेटेड और भी चीज़ें जो पढ़ेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने लाइव क्लास लिया था जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप सबको बताया था, बहुत ही अच्छे से कमेंट आए थे, सभी लोग देख लीजिएगा उस वीडियो को, क्योंकि उसमें पूरा अच्छे से डिटेल करके बताया हूँ सभी चीज़ों को लाइव क्लासेस में, एंड उसे आप नोट्स ज़रूर बनाइएगा, ठीक है। नोट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सभी लोग नोट्स बनाइएगा, उसका एक्सप्लेन करके बनाइएगा ताकि समझने लायक आप समझ जाएँ, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। और साथ ही मैं जो बनाता हूँ उसका क्वेश्चन लाइव क्लासेस, यहाँ पर टाइमिंग देख लीजिए, अलग अलग टाइमिंग है, साथ ही अलग अलग टाइमिंग पर लाइव क्लास लेता हूँ, सभी लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। Let's initiate this video. And channel पर सभी लोग नए होंगे तो सभी लोग जुड़ जाइएगा। यहाँ पर आपको जितने भी नर्सिंग से रिलेटेड, बीएड एंड अदर जो एंट्रेंस एग्जाम होते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको सूचना दिया जाता है, जानकारी दिया जाता है और न्यूज़ से संबंधित चीज़ें भी बताई जाती हैं। तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करके फॉलो कर लीजिएगा एंड वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमेशा की तरह लाइव क्लासेस चलते रहती है, तो उसे हमेशा ज्वाइन करते रहिएगा। देखिए यहाँ पर सवाल क्या दिया है, देखिए इस प्रकार क्वेश्चन यहाँ पर दोनों मीडियम में दिया हुआ है, इंग्लिश में दिया हुआ है और यहाँ पर हिंदी में दिया हुआ है। इसका पीडीएफ आप यहाँ पर देख लीजिए, इस प्रकार की वेबसाइट है, यहाँ पर जाकर आप सर्च कीजिएगा गूगल में एंड यहाँ पर आपको पीडीएफ मिलेगा। पीडीएफ एजुकेशन वाले सेक्शन, सेक्शन में जाकर आप वहाँ पर पीडीएफ को इंस्टॉल कर मतलब डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर पीडीएफ को, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, टेक फाइनेंस लोन वेबसाइट है, इस पर जाकर पीडीएफ का आप ले सकते हैं। और भी बहुत सारे पीडीएफ हैं वहाँ पर जो आपको कोई कॉलेज से रिलेटेड, फीस से रिलेटेड और भी MCQ टाइप क्वेश्चन मिलते हैं, तो वहाँ पर जरूर आके विजिट करके आप इंस्टॉल मतलब डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको पहले सवाल को देखना है, क्वेश्चन को पढ़ना है अच्छे से, ऑप्शन को देखना है, बाकी मैं डिटेल करते जाऊँगा और सभी को नोट बनाते जाइएगा। चलिए देखते हैं, मानव शरीर में किस अंग में लिम्फोसाइट बनते हैं? In which organ of the human body are the lymphocyte forms. यहाँ पर दिया है, फॉर्म्स दिया हुआ है। अब बनता है तो किस अंग में बनता है? देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया है, यकृत, लीवर दिया है, बोन मैरो दिया है, यहाँ पर स्प्लीन, स्प्लीन दिया है और यहाँ पर अग्नाशय जो पैंक्रियास है वो दिया हुआ है। अब यहाँ पर बताने का प्रयास करें क्या होगा राइट आंसर, यहाँ पर आप सजेस्ट कीजिएगा। मैं दो मिनट, दो सेकंड का, तीन, दो तीन सेकंड का टाइम दूंगा, आप फटाक से इसको कमेंट में लिख दीजिएगा, क्योंकि जब आपको पता रहेगा सवाल को तो उसको तुरंत लिखेंगे तो वो हमेशा ताज़ा हो जाता है और हमेशा के लिए याद रहेगा आपको, ठीक है। तो यहाँ अगर आपको पता है आंसर तो जल्दी से इसे कमेंट बॉक्स में तुरंत लिख दीजिए अभी, ठीक है। तो चलिए आप समझते हैं। देखिए लिम्फोसाइट, जैसे लिम्फोसाइट क्या होता है, तो लिम्फोसाइट थाइमस और अस्थि मज्जा, थाइमस और अस्थि मज्जा में ये डेवलप होता है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, इसको एक और नाम बोला जाता है जिसे इसको कहा जाता है आ, केंद्रीय, केंद्रीय लसिकाभ अंग। क्या बोलते हैं? लसिकाभ अंग।
ठीक है, यहाँ देखिए ये एक फैक्ट हो गया, इसको तुरंत अभी लिख लीजिए, अंग, ठीक है, इसे कहा जाता है लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट थाइमस और अस्थि मज्जा में विकसित होता है और इसलिए इसे कहा जाता है केंद्रीय लसिकाभ अंग कहा जाता है। ठीक है, ये फैक्ट है, इसको आप लिख लीजिए। ठीक है, यहाँ पर देखिए अस्थि मज्जा के बारे में जानते हैं। अस्थि मज्जा क्या होता है? जो हड्डियों के स्पंजी भागों में पाया जाता है। ठीक है, ये अर्धठोस ऊतक होता है। ठीक है, यहाँ पर अस्थि मज्जा बोन मैरो जिसको बोला जाता है, यहाँ पर समझ गए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर अस्थि मज्जा आपका राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, अस्थि मज्जा बोन मैरो, जिसका भी बोन मैरो आंसर था उनका करेक्ट आंसर है। ठीक है, उनका करेक्ट आंसर है। इट्स वेरी गुड, आप सब अच्छे से यहाँ इसको जवाब दिए। यहाँ पर आपका राइट आंसर जो है अस्थि मज्जा यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, देखिए आगे क्वेश्चन क्या दिया है, इसको पढ़िए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पोलियो वैक्सीन की खोज किसने की थी? Who discovered the polio vaccine, यहाँ पर दिया है। क्या दिया है? कोनराड जूसे, यहाँ पर दिया हुआ है कोनराड जूसे। और यहाँ पर जोनास सॉल्क दिया हुआ है, और यहाँ पर लुइस पास्चर दिया हुआ है, लुई पास्चर दिया है, और यहाँ पर एली विटनी दिया हुआ है, एली विटनी। क्या होगा राइट आंसर, यहाँ पर बताने का प्रयास करें। देखिए पोलियो, इसको आपने फैक्ट में सुना होगा, पोलियो वैक्सीन की खोज किसने किया, यहाँ पर ये पूछना है। बाकी और भी चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पर इन्होंने कॉनराड जूस ने क्या किया, एली विटनी इन्होंने क्या किया। ठीक है, तो यहाँ पर आपका डॉक्टर जोनास सॉल्क, ये वाला आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। क्या बोलते हैं इसको? डॉक्टर जोनास सॉल्क, इन्होंने पोलियो वैक्सीन की खोज किया था। ठीक है, अब एक चीज़ और आता है, जैसे एक होता है मौखिक पोलियो, जिसके OPV से नाम जानते हैं आप लोग, ओरल पोलियो वैक्सीन जानते हैं इसके बारे में। तो ये तो है डॉक्टर अल्बर्ट साबिन, क्या है यहाँ पर लिख लीजिए डॉक्टर अल्बर्ट साबिन। आप नोट्स बना लीजिए पहले, बाकी इसके बारे में फैक्ट चीज़ें ऑलरेडी मैं बता रहा हूँ। ठीक है, तो अल्बर्ट, अल्बर्ट लिख लीजिए, अल्बर्ट साबिन, ठीक है, Albert Sabin, doctor Albert Sabin द्वारा ये डेवलप किया गया। ये जो है 1961, कितना 1961 में इसका एक ओरल पोलियो वैक्सीन जो है इसका नाम दिया गया। ठीक है, यहाँ पर तो ये अल्बर्ट साबिन के द्वारा यहाँ पर दिया गया है। तो ये जो है, ये अल्बर्ट जो जिन्होंने दिया था ये जीवित था, लेकिन यहाँ पर जो जोनास ने दिया था, इन्होंने दिया था, ये था जो है IPV दिया था इन्होंने। क्या दिया था? IPV और ये OPV दिए थे। ठीक है, तो यहाँ पर समझ गए। और ये जो थे डॉक्टर जोनास ने किया था, इन्होंने 1955 में किया था, मतलब ये 1961 में किया, ये 1955 में किए थे। ठीक है, यहाँ समझ गए, इसको नोट डाउन करा लीजिए, ये सब फैक्ट चीज़ें हैं। अब आगे बढ़ते हैं और चीज़ें देखिए, कॉनराड जूस इन्होंने क्या किया था, तो ये जो थे कोनराड जूसे थे, ये, ये थे, इन्होंने क्या किया था, प्रोग्रामेबल, क्या होता है, एक देखिए यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं, क्या होता है, प्रोग्रामेबल, प्रोग्रामेबल कंप्यूटर का आविष्कार किया था इन्होंने। क्या किया था, कंप्यूटर का आविष्कार किया था। देखिए ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, आ जाता है एग्जाम में तो हमें ध्यान देना चाहिए। क्या कहते हैं, प्रोग्रामेबल कंप्यूटर का आविष्कार किया था इन्होंने, ठीक है। तो बाकी चीज़ें समझ गए। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है, जोनास सॉल्क आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया है, orange content, orange content abundance of यहाँ पर दिया हुआ है। संतरे में डैश प्रचुर मात्रा में होता है, क्या होता है? तो ऑब्वियस सी बात है, सभी लोग जानते हैं विटामिन सी होता है। यहाँ पर आपका राइट आंसर, सभी लोग सही आंसर दिए होंगे, विटामिन सी होता है। देखिए विटामिन सी क्या होता है आप लोग सब जानते हैं, जैसे आ, संतरे में, अंगूर जैसे खट्टे फल होते हैं उसमें पाया जाता है, ठीक है। अब अगर सवाल पूछ जाता है कि विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में बताइए, विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में, तो आपको थोड़ा याद होना चाहिए। विटामिन बी का जो है इसे हम नाम से जानते हैं, इसको बोलते हैं कोबालामिन के नाम से जानते हैं, आप लोग जानते हैं क्या नाम से, कोबालामिन, लिख लीजिए सभी लोग, कोबालामिन से नाम से जानते हैं, ठीक है। ये जो होता है पानी में घुलनशील विटामिन होता है, ठीक है। पानी में क्या होता है, घुलनशील होता है। मानव शरीर की जो है कोशिकाएं इसको चयापचय के रूप में उपयोग करता है यहाँ पर, ठीक है। किस में पाया जाता है, तो देखिए विटामिन बी ट्वेल्व मछली, मुर्गी, मांस, जो डेयरी है उनमें भी पाया जाता है। एक और आ जाता है विटामिन के के बारे में। विटामिन के के बारे में जानते हैं, ये भी वसा में घुलनशील विटामिन है। वसा में क्या है, घुलनशील विटामिन है, खाद्य पदार्थ में पाया जाता है, ठीक है। ये विटामिन के होता है, के होता है। जैसे हरे पत्तेदार सब्जियां होती है, शलजम होता है, चुकंदर होता है, ये सब विटामिन के पाया जाता है। समझ गए, यहाँ पर राइट आंसर आपका विटामिन सी हो जाता है। देखिए ई ई जी यहाँ पर दिया हुआ है, ई ई जी का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, देखिए इलेक्ट्रो यहाँ पर दिखा है एंजियोग्राम दिया है, इलेक्ट्रो एनसेफेलोग्राम दिया हुआ है, इलेक्ट्रो आई आई ग्राम हुआ है, उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए इस प्रकार से क्वेश्चन आ जाता है तो आप लोग सब जानते हैं एंड आपको जानना चाहिए कौन सा होगा राइट आंसर यहाँ पर। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर आपका बी वाला आपका राइट आंसर हो जाता है, ठीक है, बी वाला आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। इलेक्ट्रो एनसेफेलोग्राम यहाँ पर दिया हुआ है, एनसेफेलोग्राम यहाँ पर एनसेफेलोग्राम आपका ये वाला राइट आंसर हो जाता है। देखिए ई ई जी क्या होता है, ठीक है। तो ये जो होता है हमारे दिमाग, जो मस्तिष्क होता है, दिमाग में क्या करता है, दिमाग में एक करंट हो चलते रहता है, जो करंट हमारे दिमाग में एक तंत्रिका तंत्र एक करंट फॉलो होता है, विद्युत गतिविधि को क्या करता है, वो जांच करता है, ठीक है। ये परीक्षण में किया जाता है। जैसे हमारे शरीर में कई सारे तंत्रिका, अरबों तंत्रिकाएं हैं, तो बहुत ही छोटे जो है एक इलेक्ट्रिकल जो हिंट है उसको देता है, कुछ पैटर्न को बताता है, उसी पैटर्न को कहा जाता है, पैटर्न को मस्तिष्क तरंग कहते हैं, ठीक है, मस्तिष्क तरंग कहते हैं पैटर्न को। तो उसी को ध्यान जांचने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। मस्तिष्क में पैटर्न को समझने के, तरंग के पैटर्न को, मस्तिष्क तरंग को समझने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर राइट आंसर आपका ये हो जाता है, लिख लीजिए इसको कॉपी में। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए सवाल दिया है, इसको समझना चाहिए आपको। यहाँ पर दिया है, क्या दिया है, देखिए यहाँ पर ड्यूटेरियम दिया है और ट्रिटियम निम्न है। यहाँ पर आप लोगों ने बचपन में पढ़ा होगा, यहाँ पर जब बारहवीं कर रहे होंगे और मतलब टेंथ या ट्वेल्थ में पढ़े होंगे कि हाइड्रोजन के समस्थानिक होते हैं, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम होते हैं, समझते हैं। तो ये जो होता है यहाँ पर देखिए कि हाइड्रोजन का है, कार्बन का है, यूरेनियम का है, यहाँ पर दिया हुआ है सबका। लेकिन हम जानते हैं हमें हाइड्रोजन के समस्थानिक, यहाँ तो, तो क्लियर हो गया, ठीक है। आप जानते हैं हाइड्रोजन का समस्थानिक होता है, ठीक है, आइसोटोप ऑफ यहाँ पर समस्त हाइड्रोजन दिया है, ठीक है, आइसोटोप्स, ठीक है। अब यहाँ पर जानते हैं जैसे ड्यूटेरियम, ट्रिटियम हाइड्रोजन के समस्थानिक हैं, ये तो क्लियर हो गया। लेकिन यहाँ पर जब हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन जो है यहाँ इसमें हम तीन समस्थानिक पाए जाते हैं, इसको लिख लीजिए सभी लोग, ठीक है, तीन समस्थानिक पाए जाते हैं। इसको बोलते हैं, एक, एक होता है प्रोटियम, जिसको प्रोटियम बोलते हैं, प्रोटियम होता है। अब एक होता है, एक क्या होता है, तो एक होता है यहाँ पर ड्यूटेरियम, क्या होता है, ड्यूटेरियम, ड्यूटेरियम जो यहाँ लिखा हुआ है। अब एक तीसरा होता है ट्रिटियम बोलते हैं इसको, ट्रिटियम, टी से दर्शाते हैं या फिर ट्रिटियम लिख देता हूँ मैं, ठीक है, ट्रिटियम लिख लीजिए आप लोग कॉपी में, ट्रिटियम। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये ये तीनों क्या हो गया, हाइड्रोजन का समस्थानिक हो गया। जो प्रोटियम होता है इसमें क्या होता है, न्यूट्रॉन नहीं होता है, न्यूट्रॉन क्या होता है, नहीं होता है, न्यूट्रॉन क्या होता है, नहीं होता है। और ड्यूटेरियम में क्या होता है, ड्यूटेरियम में एक न्यूट्रॉन होता है, ठीक है, ड्यूटेरियम में कितना, एक न्यूट्रॉन होता है। और ट्रिटियम में कितना होता है, तो यहाँ पर दो न्यूट्रॉन होता है। कहने का मतलब यहाँ पर जीरो और वन अनुपात यहाँ पर टू के इतना रेशियो में इसके समस्थानिक बटे होते हैं। जीरो वन टू मतलब प्रोटियम में एक हो गया, ड्यूटेरियम में सॉरी प्रोटियम में जीरो हो गया, ड्यूटेरियम में एक हो गया, ट्रिटियम में एक सॉरी दो हो गया, ठीक है। तो ये होता है हाइड्रोजन के समस्थानिक होते हैं।
ठीक है। लेकिन यहाँ पर समझ लीजिए तीन हाइड्रोजन के समस्थानिक में से एकमात्र जो ट्रिटियम होता है ये क्या होता है, ये रेडियोधर्मी होता है, रेडियोधर्मी और कम ऊर्जा वाले बीटा कणों को छोड़ता है ये, ठीक है। तो यहाँ पर समझ जाइए कि जो ट्रिटियम होता है ये क्या होता है, ये बाय नेचर ये रेडियोधर्मी पदार्थ है, रेडियो रेडियोधर्मी होता है, ठीक है। इतना समझ में आ गया, आप लोग जानते हैं इतना। चलिए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो गया, तो यहाँ पर आपका फर्स्ट राइट आंसर हो गया। अब कई लोग पूछेंगे समस्थानिक क्या होता है, तो समस्थानिक आइसोटोप यहाँ पर कितना होता है। देखिए आइसोटोप यहाँ पर समस्थानिक की बात करें तो समस्थानिक जो होता है, जैसे ऐसे परमाणु जिनमें प्रोटॉन की संख्या समान होता है, क्या होता है, प्रोटॉन की संख्या समान होता है लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या अलग-अलग होता है, भिन्न होता है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोटॉन की संख्या सम होता है मतलब समान होता है, और न्यूट्रॉन क्या होता है, तो न्यूट्रॉन जो होता है उसकी भिन्न भिन्न होता है न्यूट्रॉन का, तो उसे कहा जाता है समस्थानिक होता है, ठीक है, उसे समस्थानिक कहा जाता है। याद रख लीजिएगा सभी लोग, समस्थानिक समभारिक, इसको आप याद रख लीजिएगा। यहाँ पर राइट आंसर आपका फर्स्ट वाला हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए यहाँ पर क्या दिया है, सवाल पढ़िए यहाँ पर। आगे देखिए हरे फलों, the gas use over artificial ripening, यहाँ पर राइपिंग क्या दिया है, ऑफ ग्रीन फ्रूट इज, यहाँ पर ऑप्शन क्या है, मतलब हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त गैस क्या होता है, यहाँ पर बताया हुआ है। देखिए एसिटिलीन दिया है, एथिलीन दिया है, एथेन दिया है, कार्बन डाइऑक्साइड दिया हुआ है। अब यहाँ पर बताने का प्रयास करें तो देखिए यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिए, जो हरे फल होते हैं उनको कृत्रिम रूप से पकाया जाता है उन्हें, तो ये जो होता है, ये जो होता है एसिटिलीन के द्वारा होता है, ठीक, कितने किसके द्वारा, एसिटिलीन के द्वारा, इसके द्वारा होता है, ठीक है, एसिटिलीन के द्वारा, इसके द्वारा होता है, ठीक है। तो जैसे आपने सुना होगा कि जैसे फलों को जो है कैल्शियम कार्बाइड वाले कागज़ में लपेटा जाता है और उनके ऊपर क्या होता है, जल को छिड़क देते हैं। किसके, कैल्शियम, कैल्शियम देखिए कैल्शियम कार्बाइड वाले, कैल्शियम कार्बाइड वाले जो कागज़ होते हैं उसमें लपेट के और वो पानी डालते हैं ऊपर से, तो कैल्शियम कार्बाइड के जल के साथ अभिक्रिया करके क्या बनता है, एथिलीन गैस का उत्पन्न करता है। किसका, देखिए अगर कैल्शियम कार्बाइड जो है, कैल्शियम कार्बाइड यहाँ पर लिख लीजिए आप लोग, कैल्शियम कार्बाइड, ठीक है, कैल्शियम कार्बाइड जो होता है ये जो होता है जल के साथ अभिक्रिया करके एथिलीन बनाता है। क्या बनाता है, एथिलीन बनाता है। केमिस्ट्री वाला क्लास में ऑलरेडी मैं बताया हूँ सबको।
इसको आप पढ़ लीजिएगा तो समझ में आ जाएगा। एथिलीन बनाता है, ठीक है, एथिलीन गैस बनाता है। तो एसिटिलीन गैस का उपयोग हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए करते हैं। किसका? एसिटिलीन, जो मैं शुरू में यहाँ पर दिखा। और जो एथिलीन होता है ये थोड़ा हानिकारक होता है। हालांकि जो एथिलीन होता है ये प्राकृतिक पादप का हार्मोन होता है, जो क्या करता है, फलों को पकने में मदद करता है, ठीक है। कैल्शियम कार्बाइड जो है ये इसके, इससे पानी डालते हैं तो ये एथिलीन बन जाता है। अभी एसिटिलीन का रोल, रोल नहीं है यहाँ पर, ठीक है, इसके द्वारा पकता है ज़रूर, लेकिन यहाँ पर जैसे लपेट के इसको पानी डालते हैं तो यहाँ पर ये एथिलीन बनता है। तो एथिलीन जो होता है ये पौधों को बढ़ने में मदद करता है, ठीक है, बढ़ने वाला हार्मोन भी इसे जानते हैं। लेकिन अगर ज़्यादा ऐसा हो तो पौधे की मृत्यु भी हो सकती है, ऐसा बोला जाता है, ठीक है, ऐसा मतलब है, ठीक है, फैक्ट है, ठीक है। ये एथिलीन जो है ये एक गैसीय हार्मोन के रूप में काम करता है, ठीक है, ये गैसीय, गैसीय हार्मोन के रूप में काम करता है। इसके बारे में ऑलरेडी क्लास बना चुका है, उसे आप एक बार देख लीजिएगा। तो यहाँ पर एथिलीन नहीं होगा, यहाँ पर आपका एसिटिलीन ये आपका फर्स्ट वाला आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। कभी कभी कंफ्यूज हो जाते हैं एथिलीन, लेकिन यहाँ पर एसिटिलीन होगा आपका राइट आंसर, याद रखिएगा। फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का उपयोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया है। यहाँ पर देखिए, which one of the following does not increase while moving down the group of the periodic table। यहाँ पर दिया हुआ है एटॉमिक, यहाँ पर दिया है एटॉमिक रेडियस दिया हुआ है, और यहाँ पर जो है मेटेलिक कैरेक्टर दिया हुआ है, और यहाँ पर संयोजक वैलेंसी दिया हुआ है, और यहाँ पर नंबर ऑफ सेल क्या है, number of cell in the element, in an, in an element दिया हुआ है। क्या होगा राइट आंसर, यहाँ पर आप बताने का प्रयास कीजिए। देखिए जब हम यहाँ पर देखिए आवर्त सारणी में बोल रहा है समूह में नीचे जाने पर निम्नलिखित में से कौन नहीं बढ़ता, यहाँ पर पूछ रहा है। तो ये सभी चीज़ों को ध्यान रखना पड़ेगा आपको। पहले परमाणु त्रिज्या के बारे में, धात्विक गुण के बारे में, संयोजकता तत्वों में कोशिक कोषों की संख्या, ये सभी चीज़ें आपको पॉइंट को याद रखना पड़ेगा, स्टार डाल के लिखना पड़ेगा सभी को। तो ये देखिए जैसे आवर्त सारणी आप यहाँ पर बना रहता है इस प्रकार से, ठीक है, इस प्रकार से बना रहता है यहाँ पर, ठीक है, इस प्रकार से बीच में बना रहता है, फिर उसी प्रकार से यहाँ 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 ऐसे रहता है, ठीक है। तो ये, ये सबको ड्रॉ कर लीजिए आप पीरियोडिक टेबल को, ठीक है। अब मैं पीरियोडिक टेबल को आप देख लीजिए, अभी देखते रहिए, मैं बता रहा हूँ कैसे कैसे होता है। देखिए पहले हम बात करते हैं परमाणु त्रिज्या के बारे में, उसके बाद धात्विक गुण के बारे में बात करेंगे, उसके बाद संयोजकता, और यहाँ पर दोनों को एक साथ बात करेंगे। परमाणु त्रिज्या की बात करें तो परमाणु त्रिज्या जो है यहाँ पर देखिए ये जो होता है परमाणु की त्रिज्या जो होता है नाभिक और जो बाहरी जो बीच की दूरी को निर्धारित करता है, ये अलग बात है। देखिए आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर परमाणु का आकार घटता है, ठीक है। बाएं से दाएं जाने पर क्या होता है, परमाणु का आकार जो है वो क्या होता है, घटता है। क्लियर है। देखिए यहाँ पर ये हो गया परमाणु त्रिज्या, तो ये देखिए यहाँ से यहाँ गए तो क्या होगा, ये एटॉमिक रेडियस, परमाणु त्रिज्या क्या होगा, घटेगा, ठीक है, बाएं से दाएं। अब वहीं पर यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आगे आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर, देखिए उसमें भी बाएं से दाएं, तो बाएं दाएं से दाएं जाने पर क्या होगा, परमाणु का आकार तो घटेगा ही, साथ ही बाएं से दाएं जाने पर परमाणु की त्रिज्या भी घटेगी, ठीक है, परमाणु की त्रिज्या क्या होगा, घटेगा। उसी प्रकार से समूह में, जैसे समूह में ग्रुप में ऊपर से नीचे की ओर आने पर, ऊपर की नीचे की ओर परमाणु त्रिज्या क्या होगा, यहाँ पर बढ़ेगा, क्या होगा, बढ़ेगा। तो ऊपर से नीचे की ओर आने पर, नीचे की ओर जाने पर परमाणु त्रिज्या बढ़ता है। ये हो गया क्लियर। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए यहाँ पर समझ गए। अब धात्विक गुण के बारे में बात करते हैं। धात्विक गुण क्या होता है, ये जो होता है समूह में नीचे की ओर जाने पर धात्विक गुण क्या होगा, तो बढ़ता है, ठीक है, नीचे की ओर मतलब जाने पर। और किसी आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर धात्विक गुण घटता है, त्रिज्या बढ़ता है लेकिन धात्विक गुण घटता है। आप लिख लीजिए इसको पॉइंट को, अदरवाइज आप वेबसाइट में जाएंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है सभी चीज़ें, वेबसाइट को जाकर देख सकते हैं, वहाँ पर ऑलरेडी सभी चीज़ें लिखा हुआ है वेबसाइट में भी। उसी प्रकार से संयोजी की बात करें, संयोजी इलेक्ट्रॉन और कोशिका संख्या का, तो सेम टू सेम वही होता है, कोशिका की संख्या बढ़ती है, ठीक है, संयोजी इलेक्ट्रॉन स्थिर रहता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, वो है संयोजकता, आपका यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है, वैलेंस आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है, संयोजकता यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है, नहीं बढ़ता यहाँ पर संयोजकता, ये आपका राइट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया है, यहाँ पर देखिए bleaching powder is represented as, यहाँ पर मतलब ब्लीचिंग पाउडर को डैश के रूप में दर्शाया जाता है। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, एज यू नो दैट जो ब्लीचिंग पाउडर होता है उसको कपड़े की जो है क्लीन करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, कपड़े धोने के लिए। तो देखिए ब्लीचिंग पाउडर जो होता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड को ब्लीचिंग पाउडर के रूप में जाना जाता है। किसको, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड यहाँ पर। तो इसका फॉर्मूला कैसे बनता है, तो देखिए, तो पहले तो ऑक्सीजन होगा, यहाँ पर ऑक्सीजन है और ये ऑक्सीजन है, दोनों का माइनस हो गया। अब यहाँ पर ये दो के टूटेगा और ये जुड़ेगा, तो यहाँ पर आपका कैल्शियम और यहाँ पर ये कैल्शियम हो गया सी ए टू प्लस C L. तो एक फार्मूला होता है और इसका सूत्र जो होता है वो होता है C A O C L two, ठीक है, ये फार्मूला होता है। तो इसको कहा जाता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया। देखिए जो ब्लीचिंग पाउडर होता है ये पीले रंग का पाउडर होता है। इसमें क्या होता है, क्लोरीन जो होता है, क्लोरीन जो होता है ये बहुत ही तेज़ गंध होता है क्लोरीन का। जो और ठंडे जल में क्या होता है, घुलनशील होता है ऑक्सीजन। जो जैसे ब्लीचिंग पाउडर होता है ये तनु अम्लों के अम्लों के साथ क्रिया करके क्या करता है, क्लोरीन बनाता है अम्लों के साथ, तनु अम्लों के साथ क्रिया करके, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया। जैसे आगे देखिए इसका कपड़े धोने में इस्तेमाल करते हैं, हो गया पॉइंट। आगे देखिए यहाँ पर क्या दिया है, तो ये है कैल्शियम क्लोराइड दिया हुआ है। कैल्शियम क्लोराइड कहाँ है, तो यहाँ पर ये है कैल्शियम पे, पे, क्या है, पेरोकाई पेरोक्साइड कौन सा है, तो calcium peroxide C A C O two A है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाता है, तो यहाँ पर आपका लास्ट यहाँ पर ये वाला आपका राइट आंसर हो जाता है। इसको क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, यहाँ पर इसको बोला जाता है, ठीक है। तो इसको याद रख लीजिए आप लोग सभी लोग। आगे बढ़ते हैं, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें आपको क्या कैसे बनाना है इसको ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पर what is the number of, यहाँ पर न्यूरॉन क्या है, न्यू, न्यूट्रॉन दिया है, neutron is in an element यहाँ पर दिया हुआ है। अब यहाँ पर देखिए न्यूट्रॉन की संख्या हमें निकालना है। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है एक्स, यहाँ पर अठारह दिया हुआ है, यहाँ पर आठ दिया हुआ है। तो देखिए इसमें दो चीज़ आप याद रखिएगा हमेशा, जो ऊपर में रहता है इसको हम दर्शाते हैं ए से, ठीक है। तो ए क्या है, तो ए जो है यहाँ पर ए जो है ये है परमाणु में न्यूक्लियॉन की संख्या। क्या है, परमाणु में न्यूक्लियॉन की संख्या, न्यूक्लियॉन की संख्या को परमाणु यहाँ पर बोलते हैं, न्यूक्लियॉन की संख्या। और जो नीचे वाला होता है इसको जेड से दर्शाते हैं, तो जेड को दर्शाते हैं तो इसमें हम इसको लिखते हैं परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या। क्या होता है, प्रोटॉनों की संख्या, ठीक है, ये हो गया प्रोटॉन की संख्या, तो इसको जेड से दर्शाते हैं। तो हमें यहाँ पर न्यूट्रॉनों की संख्या निकालना है, न्यूक्लियॉन्स में यहाँ पर प्रोटॉनों की संख्या घटा दीजिए, ऑब्वियसली यहाँ पर घट जाएगा तो यहाँ पर आपका न्यूट्रॉन की संख्या आ जाएगा, ठीक है। तो कैसे न्यूट्रॉन की संख्या निकालते हैं, तो यहाँ पर आपका जेड बराबर कितना दिया है, तो यहाँ पर आठ दिया हुआ है, ए बराबर कितना दिया है, तो अठारह दिया है। तो यहाँ पर आपका ए जो है यहाँ पर न्यूट्रॉन एन बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर अठारह में से दस आठ घटा दो, यहाँ इज इक्वल टू यहाँ पर दस, दस क्या होगा न्यूट्रॉन, ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाता है, ठीक है, ये करेक्ट है, यहाँ पर फर्स्ट आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, तो ये है आज तक की वीडियो एंड इससे आगे और भी वीडियो बनेंगे जो आपको जनरल क्वेश्चन जो है टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन पढ़ाए जाएंगे उसमें, ठीक है। तो जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सब जनरल साइंस के रूप में आता है और ये सब आपको कंपलसरी है, आपके माइंड में ये सब होना ही चाहिए इस क्वेश्चन आंसर जितना भी है, ठीक है। यहाँ पर जितने भी बताए जाते हैं सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि जो प्रीवियस वीडियो है उसे आप एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा, उसमें सभी चीज़ें मैं बताया हूँ। और Nursing Aptitude का भूलना मत, यहाँ पर आपको Nursing Aptitude का पूरा डिटेल क्लास मिलता है। अगर आप प्रीवियस वीडियो देखेंगे तो उसमें सभी चीज़ आपको पूरा प्रूफ के साथ दिया गया है कि आपको कैसे कैसा सवाल पूछा जाता है, ठीक है। बाकी चीज़ें जो कि चीज़ नहीं समझ में आता है तो यहाँ पर टेक फाइनेंस website है, यहाँ पर इस इस website पर जाना है, टेक फाइनेंस लोन। इस website में एजुकेशन वाले सेक्शन में जाइएगा, वहाँ पर बहुत चीज़ें अपडेट हैं, तो उसे आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। इसे योजना के बारे में कई सारी योजना भी हैं जो कि आपको देखना चाहिए। तो होप कि यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। किसी प्रकार की और भी क्वेरी होगा कमेंट कर दीजिएगा, जो भी पूछना होगा आप सबको। एंड टेलीग्राम में जरूर जुड़ जाइए सभी लोग। टेलीग्राम में हमेशा मैं अपडेट कर दूंगा वीडियो जो भी है, क्विज, नेक्स्ट जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, वो सभी चीज़ें आपको मिल जाएंगे। सो I hope कि चीज़ समझ में आ गया होगा। एंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके शेयर कर दीजिएगा।